नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ दो दिग्गज कंपनी के बारे में जो फुटवेयर एंड लेदर बिजनेस में आ, बहुत तरक्की किया है और फ्यूचर में भी बहुत अच्छा खासा आपको एक रिटर्न देने का आ, मतलब पोटेंशियल भी रखते हैं। तो ये दोनों कंपनी में आपको आ, अच्छा खासा परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। साथ ही साथ इस दोनों कंपनी में आप आ, मतलब निवेश भी कर सकते हैं क्योंकि इस दोनों कंपनी में बहुत पोटेंशियल है। तो इस सारे जानकारी आपको मैं यहाँ पे देने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा देखना और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि आपको daily basis daily basis stock market information चाहिए तो इस चैनल में प्लीज़ बने रहना। और साथ ही साथ आपको बेल आइकन को भी प्रेस करने के लिए बोलूँगा क्योंकि आप बेल आइकन को नहीं प्रेस करेंगे तो बेल आइकन को प्रेस करके ऑल कर दीजिए, तभी आपको हर नोटिफिकेशन मिलता रहेंगे। तो चलो देखते हैं आज के दो लेटेस्ट स्टॉक के बारे में। तो मेरे जो पसंदीदा स्टॉक है वो है Bata India. तो Bata India एक लेदर कंपनी है, आप सभी जानते हैं फुटवेयर और जितने सारे शूज़ है वो Bata India बनाते हैं। साथ ही साथ और भी एक कंपनी है जो भी बनाता है। इस दोनों कंपनी बहुत ज़बरदस्त कंपनी है और इस दोनों कंपनी का जो बिजनेस मॉड्यूल है यहाँ पे देखिए, इस कंपनी का जो मतलब नाम है Bata India है। साथ ही साथ कंपनी का जो बिजनेस है वो शूज़ स्टोरेज कंपनी, मतलब जितने सारे शूज़ बेचते हैं तो इसी का स्टोरेज का कंपनी है। तो कंपनी का जो मतलब जिस तरीके से परफॉर्मेंस कर रहा है, मैं कंपनी के ऊपर मैं पहले आपको सिक्स मंथ पहले ही आपको वीडियो बना के दिया था। आपको मैं six month chart pattern open कर दूँ, करीबन करीबन यहाँ पे आपका जो प्राइस रेंज था वन थाउजेंड, यहाँ पे आप देख सकते हो वन थाउजेंड यहाँ पे फाइव हंड्रेड का जो प्राइस रेंज था, तब से आपको कह रहा हूँ कि इस कंपनी में आप खरीदारी करना स्टार्ट कर दीजिए। क्योंकि अभी भी कहूँगा, क्योंकि कंपनी में अभी टू थाउजेंड के करीबन है, कभी तभी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड था, अभी टू थाउजेंड, मतलब फाइव थाउ फाइव हंड्रेड का यहाँ पे फ़ायदा देखने को मिला। तो 500 का जो फ़ायदा है अभी भी कंपनी बहुत ऊपर जाने वाला है, क्योंकि कंपनी के जो परफॉर्मेंस है मुझे तो खासली बहुत ज़बरदस्त लगते हैं। कंपनी करीबन करीबन यहाँ पे अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया। आपको मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ओपन करके दिखा दूँ, देखिए कितना शानदार यहाँ पे परफॉर्मेंस। इस परफॉर्मेंस के पीछे जो मेन रीज़न है, मेन वजह है, उस वजह को मैं यहाँ पे आपको डिस्कस करूँगा, तो पूरा देखते जाइए। तो कंपनी का डेटा एक बार आपको चेकआउट करना होगा। यहाँ पे देखिए Bata India totally 25,000 market capitalisation, यहाँ पे 25,000 करोड़, यहाँ पे देखिए करोड़ों में फिगर दिया गया है, 25,000 करोड़ का यहाँ पे मार्केट कैपिटलाइजेशन है। कंपनी का पीआरसी अभी भी यहाँ पे नहीं दिखा रहा है। तो यहाँ पे कंपनी का जो करंट प्राइस है करीबन 2000 के अंदर ही है। साथ ही साथ कंपनी का जो रिटर्न ऑफ इक्विटी है मुझे तो यहाँ पे थोड़ा सा नेगेटिव वीक लगा और रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड मुझे यहाँ पे नेगेटिव वीक लगा। देखिए इस दोनों नेगेटिव वीक है, इसका मतलब ये है कि कंपनी ख़राब हो गया, ये नहीं कहूँगा। कंपनी जिस तरीके से बिजनेस करते हैं उसके हिसाब से, उसके हिसाब से कंपनी ज़बरदस्त है। तो यहाँ पे फेस वैल्यू देखिए पाँच रुपया इसका फेस वैल्यू, मतलब कंपनी एक बार स्प्लिट कर चुके हैं, मतलब दस रुपया इसका फेस वैल्यू था उसमें ब्रेक करके अभी पाँच रुपया लेके आया है, ठीक है, मतलब दो से स्प्लिट मतलब ब्रेक किया। तो कंपनी का जो परफॉर्मेंस है उसके हिसाब से कंपनी का पॉजिटिव न्यूज़ कोई भी नहीं है, ज़्यादातर आपको नेगेटिव इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो इसके लिए आप इस कंपनी को ख़राब नहीं कहेंगे क्योंकि और भी डेटा मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ पे देखिए कंपनी का ट्रेड वैल्यू मतलब ट्रेड जो कर रहा है फोर्टीन रुपीज़ के नीचे कंपनी ट्रेड कर रहा है। कंपनी का जो आ, मतलब इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट कवरेज रेशियो है वो बहुत लो है। साथ ही साथ कंपनी का जो सेल्स ग्रोथ है वो भी माइनस में चल रहा है और कंपनी का जो रिटर्न ऑफ इक्विटी है वो भी यहाँ पे तीन साल में मात्र इलेवन परसेंट। ये सारे चीज़ नेगेटिव वीक है। तो कंपनी का जो कॉम्पिटिटर है उसके हिसाब से company second largest manufacturing company है और साथ ही साथ कंपनी का जो परफॉर्मेंस है उसके बारे में एक बार आपको देखना चाहिए। देखिए कंपनी जिस तरीके से काम करते हैं, यहाँ पे देखिए नेट प्रॉफिट के बारे में बात करूँ तो कंपनी अच्छा खासा काम कर रहे थे 2010 से, मतलब 2010 साल से 63, 88, 259, मतलब थोड़ा सा परफॉर्मेंस ठीक हुआ। फिर से एक गिरावट देखने को मिला 172, उसके बाद 191, उसके बाद 231, 217, आ, उसके बाद यहाँ पे देखिए 2019 में अच्छा खासा परफॉर्मेंस, सॉरी 2020 में अच्छा खासा यहाँ पे परफॉर्मेंस दिखा 329, उसके बाद यहाँ पे 2021 में यहाँ पे लॉस देखने को मिला। तो इतने दिनों से कंपनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर रहा था, मतलब एक धीरे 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 अपट्रेंड में जा रहा था। उसके बाद 2021 में मुझे यहाँ पे थोड़ा सा गिरावट देखने को मिला। तो बहुत करे बहुत सारे इश्यूज के प्रॉब्लम से इस कंपनी ने नेगेटिव मतलब प्रॉफिट किया। तो इसके कारण से आप इस कंपनी को ख़राब नहीं कहेंगे क्योंकि कंपनी का जो रिटर्न ऑफ इक्विटी है वो भी एक बार देख लीजिए। कंपनी करीबन करीबन यहाँ पे 10 सालों में यहाँ पे 19 परसेंट का रिटर्न दिया, पाँच सालों में 31 परसेंट रिटर्न, तीन सालों में 29 मतलब करीबन 30 परसेंट का रिटर्न और पाँच सालों वन एक सालों में 45 परसेंट का रिटर्न। तो रिटर्न अच्छा खासा दे रहा है। कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ अभी भी नेगेटिव में है, सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ दोनों ही यहाँ पे नेगेटिव में है। तो इसके ऊपर आपको नजर रखना चाहिए। देखिए कंपनी के ऊपर मैं आपको यहाँ पे थ्री स्टार देने वाला हूँ, फाइव स्टार अभी देने नहीं वाला हूँ, क्योंकि मैं पिछले दिनों में आपको बता रहा था कि कंपनी बहुत अच्छा है, क्योंकि इस सालों में अभी तक नेगेटिव मतलब पॉइंट है, तो इसे थ्री और फोर स्टार देने वाला हूँ। तो ये दोनों स्टार आप कोई भी एक मान के चलिए, करीबन यहाँ पे फोर स्टार भी दे सकता हूँ, क्योंकि कंपनी का परफॉर्मेंस ज़बरदस्त हो रहा था। तो थोड़ा सा एक साल में देखिए कोई भी कंपनी का परफॉर्मेंस ख़राब हो गया, मतलब ये नहीं कंपनी ख़राब हो गया। तो यहाँ पे कंपनी का जो और भी डेटा देख लीजिए, कंपनी का जो प्रमोटर होल्डिंग है करीबन 52 परसेंट का होल्डिंग प्रमोटर के पास है और एफ ने फाइव फाइव परसेंट होल्डिंग और डी एस भी यहाँ पे ज़बरदस्त माल उठा के रखा है। क्योंकि देखिए डी एस को पता है क्योंकि bata India में बहुत पोटेंशियल है फ्यूचर में, ठीक है, तो इसलिए 27 परसेंट होल्डिंग करके रखा है और पब्लिक यहाँ पे 14 परसेंट होल्ड करके रखा है। तो ओवरऑल बात करूँ तो कंपनी मुझे उतना खराब भी नहीं लगता है, कंपनी ज़बरदस्त यहाँ पे परफॉर्मेंस करने वाला है। तो ये था फर्स्ट कंपनी। तो सेकंड कंपनी जो है वो है रिलैक्सो। ये तो नंबर वन कंपनी है और ज़बरदस्त कंपनी है। इसके बारे में मैं हमेशा कहूँगा आप इसके ऊपर ज़रूर निवेश करने के लिए सोचिए। मैं जब इसका प्राइस रेंज करीबन करीबन 750 रुपीज़ था तब से मैं निवेश करके रखा हूँ, तो बहुत नीचे से होल्ड करके रखा हूँ। अभी भी पेशेंट के साथ बना हुआ हूँ क्योंकि इसका जो मैं टारगेट मेरा है, मेरा टारगेट जो है वो अभी 2000 तक टारगेट जाएगा। जब 2000 कवर कर देंगे तब इसके ऊपर मैं फिर से एनालिसिस करूँगा और उसके बाद कितना दूर तक जाने वाला है उसके ऊपर मैं जरूर यहाँ पे स्टडी करूँगा और आपके साथ भी शेयर करूँगा। तो देखिए मेरे बहुत नीचे से बाय करके रखा हो तो इसका मतलब ये नहीं सर अभी 1300 हो गया तो आप इस प्राइस में बाय मत करिए। तो ये जरूर कहूँगा कोई भी प्राइस मिले इसमें आप खरीदारी कर सकते हैं क्योंकि इसका परफॉर्मेंस ज़बरदस्त है। एक बार आप मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देख लीजिए तो आपको रॉकेट की तरह परफॉर्मेंस दिखेंगे। Bata India में उतना अच्छा खासा इस तरीके से परफॉर्मेंस आपको नहीं देखने को मिलेगा जिस तरीके से रिलैक्सो में आपको देखने को मिल रहा है। तो ये भी टोटली फुटवेयर कंपनी है, ये भी टोटली लेदर कंपनी है। तो इसका भी परफॉर्मेंस एक बार देख लीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं Bata India से भी आगे चल गया है। Bata India करीबन 2020 20 में आप देखेंगे तो Bata India नंबर वन था, उसको भी रिकॉर्ड ब्रेक किया, उसको भी पीछे डाल दिया और उसके बाद रिलैक्सो नंबर वन पोजीशन में यहाँ पे बैठे हुए हैं। तो करीबन 32,600 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। इसका पी रेशियो मुझे थोड़ा सा हाई लग रहा है क्योंकि 109, तो आप कहेंगे सर बहुत हाई है फिर भी यहाँ पे बाई करूँ। देखिए आपको तो इस शेयर में हमेशा हाई देखने को ही मिलेगा क्योंकि कंपनी लार्ज कैप है और बहुत ज़बरदस्त इसमें पोटेंशियल है, तो कोई भी प्राइस में इसको खरीदारी करने के लिए तैयार है। तो यहाँ पे देखिए इसका रिटर्न ऑफ इक्विटी देख लीजिए, रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड 26, जिसमें आपको बाटा में माइनस में देखने को मिला, और रिटर्न ऑफ इक्विटी 20%, मतलब जब दोनों ही ज़बरदस्त है, दोनों ही 50% के ऊपर है, इसके ऊपर आपको स्टडी करना चाहिए। तो कंपनी देखिए स्पीड कर चुके हैं तो इसीलिए आपको 1000 के प्राइस में मिल रहा है, 1300 प्राइस के मिल रहा है, नहीं तो कंपनी में करीबन करीबन चार हज़ार पाँच हज़ार के ऊपर इसका प्राइस रेंज देखने को मिल सकता था। तो कंपनी का जो पॉजिटिव न्यूज़ है आप देख सकते हैं, कंपनी टोटली डेट फ्री कंपनी है, ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है। कंपनी का जो सी ए जी आर परसेंट है एक पाँच सालों में 19%, मतलब करीबन 20% रिटर्न कंपनी पाँच सालों में दे चुके हैं। देखिए 20% कम नहीं होते हैं। आपको म्यूचुअल फंड में करीबन करीबन 15% आपको रिटर्न मिलता है, जिसमें आपको फ़ायदा और एक्स्ट्रा कुछ नहीं मिलता। जिसमें यहाँ पे आपको DIVIDEND मिलता है, बोनस मिलता है, स्प्लिट भी मिल चुका है। तो 20% रिटर्न, साथ ही साथ इतने सारे बोनस और इतने सारे स्पेशल आपको अच्छा डेट मतलब फ़ायदा मिला, तो इसीलिए कंपनी में आपको निवेश करने के लिए मैं हमेशा कहता हूँ। तो स्टॉक का जो नेगेटिव वीक है वो 20% टाइम्स यहाँ पे बुक वैल्यू के नीचे ट्रेड कर रहा है। और साथ ही साथ यहाँ पे देखिए सेल्स ग्रोथ भी थोड़ा सा कम लगा यहाँ पे पाँच सालों में। तो कंपनी का जो प्रमोटर होल्डिंग है वो तीन साल में थोड़ा सा यहाँ पे कम कर चुके हैं। तो ये सारे डेटा तो कुछ नेगेटिव इफेक्ट भी ले आते हैं। तो यहाँ पे देखिए जितने सारे कंप्यूटर है, जितने सारे लेदर्स कंपनी है, उसके हिसाब से यहाँ पे देखिए एक नंबर पोजीशन में Relaxo है, दूसरा नंबर कंपनी में Bata India है। ये दोनों कंपनी ज़बरदस्त है। तो इस दोनों कंपनी में कंपैरिजन करूँ तो Bata India से मुझे Relaxo बहुत अच्छा खासा लगता है। तो इसका जो रिजल्ट है, मतलब इसका जो परफॉर्मेंस है आपको बहुत ज़बरदस्त लगेगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए हम नीट प्रॉफिट के बारे में बात करूँ तो कंपनी करीबन यहाँ पे देखिए 2020 में करीबन सिर्फ 38 करोड़ का प्रॉफिट किया था, उसके बाद 11 में 27, उसके बाद 40, 45, 66, हर साल में आपको ग्रोथ, हर साल में कभी भी आपको डाउन टेन में नहीं दिखा, टोटली अप टेन में आपको प्रॉफिट को देखने को मिलेगा। 2019 में कितना 175, 2020 में कितना, कोरोना के सिचुएशन में भी 226, 2021 में कितना 292 करोड़ का प्रॉफिट। तो इतना ज़बरदस्त प्रॉफिट, इतना अच्छा खासा परफॉर्मेंस, तो आपको ज़रूर इस स्टॉक में, इस दोनों स्टॉक में आपको निवेश करने से पहले एक बार स्टडी कर लेना, उसके बाद निवेश जरूर करिए। तो इस दोनों स्टॉक में कौन सा अच्छा है वो भी आपको मैं वीडियो के एंड में बता दूंगा। तो इसका रिटर्न ऑफ इक्विटी भी देख लीजिए, यहाँ पे सॉरी सी एच आर परसेंटेज देख लीजिए, 10 सालों में 51% रिटर्न, इतना ज़बरदस्त रिटर्न तो मुझे और भी कोई स्टॉक में देखने को नहीं मिला। हाँ, इस टाइप स्टॉक में इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन 30,000 है, इसका 1 लाख मार्केट कैपिटलाइजेशन है, सेवेंटी एट्टी थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, तो उसमें दिख जाता है। फिर भी देखिए 30,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन में 51% का रिटर्न 10 साल में, ये ज़बरदस्त हो गया। फाइव पाँच साल में 43%, तीन साल में फिफ्टी फाइव, फाइव परसेंट, एक साल में 100%, मतलब आपका एक साल में फंड डबल। तो मेरा भी फंड करीबन देखा जाए डबल के करीब ही है। तो एक साल नहीं हुआ, मैं उतना दिन निवेश नहीं किया, तो पिछले बहुत दिनों से निवेश किया है, मतलब उतना ज़्यादा निवेश यहाँ पे नहीं किया था, तो अब ज़्यादा निवेश कर चुका हूँ क्योंकि कंपनी में मुझे बहुत पोटेंशियल लगता है। तो कंपनी का जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है उसके बारे में एक बार आप देखना चाहिए। यहाँ पे आपको देखिए प्रोमोटर कितना है, 70% प्रोमोटर खुद यहाँ पे होल्ड करके रखा है। 2018 के बारे में बात करूँ तो 74% होल्डिंग था, अभी 70%। तो देखिए आपको मैं यही कहूँगा, Bata India में आपको जितना शेयर होल्डिंग दिखा उससे कुछ ज़बरदस्त गुना यहाँ पे रिलैक्सो में आपको शेयर होल्डिंग देखने को मिला। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न प्रमोटर खुद यहाँ पे शेयर खरीद के रखा है, क्योंकि प्रमोटर को पता है किस तरीके से कंपनी फ्यूचर में काम करने वाला है। साथ ही साथ यहाँ पे एफ I S के बारे में बात करूँ तो करीबन three percent holding, D S देखिए सेवन परसेंट, पब्लिक यहाँ पे ज़बरदस्त माल उठा है, पब्लिक के लिए इसके लिए मैं अच्छा कहूँगा। तो देखिए प्रमोटर जब खरीदारी करके रखा है, मतलब शेयर होल्ड करके रखा है, इसके ऊपर आपको जरूर नजर रखना चाहिए। तो जितने सारे डी I S है, मतलब डोमेस्टिक इन्वेस्टर है, उसके बारे में भी आपको देखना चाहिए कौन सा कौन सा डी I S यहाँ पे इन्वेस्ट करके रखा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं S B I large mid cap fund, और यहाँ पे देखिए एस बी आई यहाँ पे focused equity fund, S B I long term, यहाँ पे देखिए एडवांटेज फंड, जितने सारे म्यूचुअल फंड है सभी म्यूचुअल फंड ने S B I mutual fund ने ज़्यादातर यहाँ पे माल उठा के रखा है। और जितने सारे एफ I है, मतलब फॉरेन इन्वेस्टर है, तो वो भी यहाँ पे देख लीजिए। यहाँ पे देखिए स्मॉल कैप वर्ल्ड फंड, मतलब वर्ल्ड बेसिस स्मॉल कैप जो फंड है उन्होंने भी इन्वेस्ट किया है। यहाँ पे देखिए ज्वालामुखी इन्वेस्टमेंट होल्डिंग, ये भी एक कंपनी है वर्ल्ड बेसिस, मतलब फॉरेन इन्वेस्टर, ये भी यहाँ पे होल्ड करके रखा है। तो ओवरऑल बात करूँ तो कंपनी, दोनों कंपनी मुझे ज़बरदस्त लगते हैं। तो इस दोनों कंपनी से कंपैरिजन करूँ तो कौन सा स्टॉक में आपको, आप कहेंगे सर इस दोनों में कौन सा स्टॉक में निवेश करें, मैं यही कहूँगा आप ज़रूर रिलैक्सो के ऊपर जाना चाहिए। ये नंबर वन स्टॉक है और साथ ही साथ मुझे इसके ऊपर में मैं फाइव स्टार भी देने वाला हूँ। कंपनी का परफॉर्मेंस मुझे ज़बरदस्त लगता है, कंपनी का बिजनेस मॉडल मुझे ज़बरदस्त लगता है, इस कंपनी के ऊपर आप जा सकते हैं। तो मैं यही फिर भी यही कहूँगा, आप डायरेक्टली मेरे बात में नहीं जाइए, आप रिसर्च करिए, कुछ स्टडी करिए, उसके बाद निवेश करने के लिए सोचिए। देखिए आप इसका प्राइस रेंज 1300 चल रहा है, मैं जब आठ सौ रुपये चल रहा है तब से वीडियो बना रहा हूँ, तो अब, अब इसमें 2000 जब चला जाएगा तब भी वीडियो बनाऊंगा, तब भी आपको मैं यही बताऊंगा कि कंपनी में आपको निवेश करना चाहिए। तो आशा करता हूँ पूरे डिटेल्स आपको जानकारी मिल चुका होगा। तो मेरे वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना। मिलते हैं अगले स्टॉक लेकर, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।